एक गिलास पानी के अंदर सौंफ के तेल के पाँच कतरे शामिल करके किसी भी वक्त पी लो, मोटापा चंद दिनों में नज़र भी नहीं आएगा। पानी पीने के दौरान लीमू चाट लिया करो, लटका हुआ पेट एक हफ्ते में अंदर चला जाएगा। जिल्द का मसला हो या चेहरे पर कुदरती चमक लाने के लिए गर्म पानी सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद है। खारिश इंसान को हो या किसी घरेलू जानवर को, दस रुपए की गंधक मंगवाएं, इसमें चुटकी भर नीला थोमा मिलाकर पीस लें। एक छटांग सरसों के तेल में मिलाकर खारिश ज़दा हिस्से पर लगाएं, इंशाअल्लाह खारिश हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। दिल की धड़कन का तेज़ हो जाना, बड़ी इलायची 10 ग्राम 200 मिलीलीटर पानी में रात को भिगो कर रख दें। सुबह को मल मिल मल कर छान कर हम वज़न अर्क केवड़ा मिलाकर निहार मुँह पिएं, दिल की धड़कन तेज़ नहीं होगी। चुकंदर के पत्तों को पानी में डालकर उबाल लें और इस पानी से सर धोएं, सर की खुश्की ख़त्म हो जाएगी। जिन लोगों के बाल वक्त से पहले सफ़ेद हो जाएं, वो रोज़ाना रात को आधा किलो दूध में चंद कतरे रोगन बादाम डालकर पिएं। ख्याल रहे दूध नीम गर्म हो, बाल सफ़ेद हो होना रुक जाएंगे और सफ़ेद बाल स्याह हो जाएंगे। औरत के चेहरे पर झुर्रियाँ आने लगे तो फ़ौरन एक घिया तोरी काट कर चेहरे पर मसल दीजिए, दो दिन में झुर्रियाँ ख़त्म हो जाएंगी। चने की दाल के पानी से छः दिन तक मुंह धोएं, चेहरे की सांवली रंगत दूध जैसी सफ़ेद हो जाएगी। सर के बाल गिर गए हैं तो सुंबल के दरख्त का पत्ता सर पर बांध कर सोया करो, बाल आना शुरू हो जाएंगे। रोटी का लुकमा छोटा खाओ और हमेशा अच्छी तरह चबा कर खाओ और खाना खाते वक्त दूसरों के मुंह की तरफ भी ना देखो। ज़मीन पर बैठकर खाने के फ़ायदे, खाना हज़म होने में मदद मिलती है, वज़न कम करने में मदद मिलती है, हड्डियों के जोड़ मजबूत होते हैं, दिमाग पुरसकून होता है। ज़मीन पर बैठने से कूल्हों और घुटनों में ज़्यादा लचक पैदा होती है। ज़मीन पर बगैर टेक लगाए बैठने से जिस्म के मरकज़ी हिस्से के मसल्स मजबूत होते हैं। ज़मीन से बगैर सहारे उठने से इंसानी जिस्म की उम्र बढ़ सकती है। गन्ना चूसने से कभी जिल्द काली नहीं होती। हाफ बॉयल अंडा खाने से नींद कम आती है। कमरे में नमकीन पानी भर कर रखने से मच्छर नहीं आते। फटी हुई जुराबें पहनने से कद बढ़ना रुक जाता है।
जो अपने हाथ के नाखून मुंह से काटता है तो समझ जाओ बहुत जल्द उस घर में मनहूसत छा जाएगी और रिज़्क में कमी कर दी जाएगी। तीन ग़िज़ाएँ ऐसी हैं जो जवानी वापस ले आती हैं। मछली, दलिया और खुश्क मेवाजात। अमरूद खाने से डिप्रेशन दूर होता है। बालों को स्याह बनाने के लिए कलौंजी का इस्तेमाल करें। हाफिज़ा इन चीज़ों से बढ़ता है। नंबर एक, रोज़ा रखना। नंबर दो, हमेशा बावज़ू रहना। नंबर तीन, मीठी चीज़ खाना। नंबर चार, शहद का इस्तेमाल करना। नंबर पाँच, कुरान मजीद की तिलावत करना। नंबर पाँच छः, किबला रुख बैठना। नंबर सात, गोश्त खाना। नंबर आठ, कलूला करना। नंबर नौ, आयतल कुर्सी का पढ़ना। नंबर दस, रात को लहसुन खाकर सुबह करो, सुबह आँख खुल जाएगी। खाली पेट काम शुरू करोगे, वक्त आहिस्ता चलेगा।